और तो किसी को नहीं बोलते। जैकी श्रॉफ बैठा है वो अंडे को ऐसे छीलने का, पहले तो नहीं नहीं अंडा छीलने का नहीं है, क्या करना है भिड़ू, सबसे पहले ना एक लेना है नींबू, कड़ी पत्ता, मिर्च, प्याज थोड़ा और थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं उसको, अदरक, अदरक, गार्लिक को हिंदी में क्या बोलते हैं, और उसका मस्त छोंक लगाने का है। उसके बाद एक अंडा। जैकी श्रॉफ को तो जाके नहीं बोलते, जैकी बिड़ू, जैकी बिड़ू, ए नाइजीरियन, नाइजीरियन एक्सेंट में कुछ नहीं करने के है। One green chili unit. Take one green chili. Now one onion, bidu. उनको तो नहीं बोलते ये सब करने को। Please, Lavanya, look at my face. Don't st- stop looking at my sandals. I'm giving you valuable lessons. The best omelette is the one that you have not tasted yet. जैकी श्रॉफ को तो आके नहीं बोलते ये सब तुम करने को, मेरे से क्यों बोलते हो? कायरोप्रैक्टर, कायरोप्रैक्टर पता है आपको क्या होता है? वो आता है आपकी ऐसे पीठ चटकाता है। भाई मेरे को बताऊं क्या लगता था, ये तो बस मतलब कुछ लड़कों को ऐसी चीज, बड़े बड़े भैया जो नहीं होते घर के, जिनको बस कुछ ट्रिक्स आती हैं, इधर आ एक चीज करूं तेरे साथ, इधर आ, इधर आ एक चीज करूं तेरे साथ, हाँ हाथ ऐसे कर, हाँ क्या हो गया, और एकदम से चटका दिया। मुझे लगता था कि ये बस ऐसी कोई चीज है, कुछ भाई आवाज सुनेगा, एक चीज करूं तेरे साथ, एक चीज करूं, अच्छा लगा ना, ये होता था मेरे को तो लगता था। अब भाई मेरे को पता चला कि भाई लोग क्या इस चीज के लिए लोग डिग्रियां कर रहे हैं। भाई जेन्युइनली कह रहा हूं भाई, कायरोप्रैक्टर जैसा आदमी स्टेथोस्कोप, कायरोप्रैक्टर स्टेथोस्कोप क्यों लगा रहा है भाई? उस आदमी को स्टेथोस्कोप की क्या जरूरत है, है ना? और भाई पूरा डॉक्टर बन, भाई मेरे को बताऊं क्या लगता है कायरोप्रैक्टर क्या है? एक बंदे ने एक अपने पापा को देखा कि बेंचो टीवी नहीं चल रहा और जाके चौंटा दिया उसने टीवी को ढा, और भाई चलने लगा। हाँ, उस बच्चे ने सोचा ये चीज अगर मैं कोट पहन के करूं व्हाइट कलर के लोगों के साथ, भाई ये है भाई कायरोप्रैक्टर का सच। आते हैं लोग भाई तो चटका देते हैं भाई। मुझे आज तक समझ में नहीं आया भाई, मेरे को आज तक समझ में नहीं आया कि भाई कायरो से क्या ठीक क्या हो रहा है भाई। मतलब मैं ये समझ सकता हूं कि कायरो से मतलब वो सारी चीजें हो सकती हैं कि टेंशन रिलीविंग, अच्छा फील होना, मतलब बट, बट लोग ऐसे क्लेम्स करते हैं भाई कि इससे कैंसर ठीक हो जाएगा आपका। यहां पे मतलब मेरे इससे तू तू मेरी पीठ, जो चीज़ मैं खुद कर सकता हूँ ये और ये, इससे तू कह रहा मेरा मे, मेरा कैंसर ठीक हो जाएगा। सही बताऊं ना, हंड्रेड परसेंट जो कायरोप्रैक्टर्स का जो बिजनेस है, जो यूट्यूब पे है, जो वो इसलिए नहीं है कि, कि उनको मतलब देख के कुछ सीखने को, वो इसीलिए क्योंकि ये वो वैसे वाले लोग होते हैं भाई, किसी की किसी की मसाज हो रही है देखते हैं चलो, वो कुछ वहां पे जाके ऐसे नहीं सोच रहे हैं कि हाँ भाई इसको कुछ दिक्कत थी भाई डॉक्टर कुछ एजुकेशन की, नहीं, अच्छा ये ऐसे चटकाते हैं। कायरोप्रैक्टर की वीडियोस लोग हाँ एएसएमआर के लिए देखते हैं भाई, अच्छा पैर ऐसे चटकाते हैं। मुझे तो नहीं लगता कोई कायरोप्रैक्टर की वीडियो देख के बोलता होगा हम्म इसको स्पॉन्डिलाइटिस था एंड uh, उसके बाद अलाइनमेंट ऐसे करी और उसके बाद उनको वहां पे प्रेशर दी। कोई नहीं देख रहा भाई, मुझे तो नहीं लगता कोई नहीं देख रहा। Am I shitting on chiropractor as a practice? No, it is a remedy, of course it is. To each their own. कुछ लोगों को बेनिफिट करता है, but fucking making claims like कि it's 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 very legitimate as a science, हम लोग कैंसर ठीक कर सकते नहीं यार। जब बच्चों को देखता हूँ ना, छोटे छोटे बच्चों को, मतलब आसपास जब भी कुछ होता है, बहुत मतलब क्यूट व्यूट तो है भाई, हाँ हेलो आंटी आपका बेटा बहुत क्यूट है, बट मेरे दिमाग में ना आता है कि बहनचोद की हेलो आंटी क्यूट, हाँ is so nice, ठा बैड भाई। I don't know if this is normal but I have, मतलब कभी कभार मेरे को लिटरली थॉट्स आए हैं कि भाई एक बच्चे को बस रखा हुआ है, छोटा सा बच्चा है, और मैं बस भागते हुए आ रहा हूँ और penalty penalty, nothing more nothing less, just just a fucking penalty भाई, ठा उड़ते हुए जा रहा भाई बच्चा। इंट्रूसिव नहीं है भाई, क्योंकि इट्स नॉट लाइक कि मतलब हमेशा आता है, it's like a specific type type. अगर ज्यादा गोल मटोल सा है बच्चा एंड एवरीथिंग तो मेरे को लगता नहीं यार ये थोड़ा भारी होगा, बट अगर उसको देख के ऐसा लगता है ना कि नहीं भाई इसकी मम्मी मतलब ब्रेस्ट मिल्क के साथ थोड़ी सी बचत करती हैं, कि मतलब इसकी मम्मी को लगता है नहीं भाई इतना दूध नहीं देना चाहिए, मतलब उसकी मम्मी को ऑकवर्ड लगता है। वो वाले जो बच्चे होते हैं ना जिनको देख के लगता है कि मतलब इनको पूरा न्यूट्रिशन इसलिए नहीं मिला क्योंकि इनकी मम्मी को अजीब फील होने लग गया था because they started grabbing. आप लोगों को ना सही में बताता हूँ कि मैं मैं थेरेपी लेता हूँ रेगुलरली, ले, रेगुलरली भी नहीं, मतलब हो जाती है थोड़ी वीटी तब लेता हूँ।
बट मेरे को जो मेरे को दिक्कत आई थी, अगर आप इससे रिलेट कर सकते हो तो ये करना। मेरे को ये दिक्कत आती है कि मेरे को ना बहुत ओवर थिंकिंग करता हूँ मैं, तो ओवर थिंकिंग के बीच में क्या होता है, इतने सारे थॉट्स होते हैं तो फिर आदमी को लगता है ये शायद से फैक्ट्स हैं, बट आपको क्या करना है, उन उन थॉट्स को ना क्वेश्चन करना है। और अगर आप ज़्यादा क्वेश्चन करने लगोगे ना हर थॉट को जो आपके दिमाग में आता है, तो आपको पता चलेगा कि हाँ भाई ये तो शायद से मैं बस, क्योंकि मैक्सिमम टाइम बताऊं क्या होता है, आपको एक दिन बहुत बुरा लग रहा होता है, बहुत एंग्जाइटी आ रही होती है, और उसके बाद आप सोते हो उठते हो, आपको पता है बहनचोद मैं किस बात से बीटी ले रहा था, समझ रहे हो ना ये। और ये इतनी बारी हो जाता है फिर आपको पता भी नहीं चलता ये कैसे हो रहा है। तो आपको क्या करना है, ये डिसाइड करना है कि आपके थॉट्स में से फैक्ट्स कौन सा है और थॉट कौन सा है। And that only works when you question those thoughts, and questioning is very hard. कभी कभार आपको थेरेपिस्ट की ज़रूरत पड़ती है, कभी कभार लोग जर्नलिंग करते हैं, तो जर्नल करते करते ना वो लिखते रहते हैं। मैं थेरेपिस्ट के पास इसलिए गया क्योंकि मैं जर्नलिंग करना अफोर्ड नहीं कर सकता। पते की बात है, पैसे देने पड़ते हैं थेरेपिस्ट को, पर मैं जर्नल करना अफोर्ड नहीं कर सकता क्योंकि मादर चौथ मेरे घर वाले जो हैं, मतलब मादर चौथ नहीं, मतलब मेरे जो, जैसे मेरा भाई है, इन लोगों को ना कोई किताब दिख जाती है, खोलो भाई, ओ हैं अच्छा, और उसके बाद आके हाँ क्रिएटिव ब्लॉक, हम्म हम्म सुबह नहीं सोता, सुबह सोता है ना तू, अबे यार तो कैसे कर ले कोई जर्नल। ये हंड्रेड परसेंट दिक्कत होती है भाई, हंड्रेड परसेंट दिक्कत हर इंडियन हाउस होल्ड में कि बहन चोद कोई भी भाई बंदा जर्नल कर ही नहीं पाता अपने कोई, क्योंकि अगर किसी ने कुछ लिख लिया कुछ तो उसको पहले तो लगता है कि भाई घर वाले, तो फिर मैं जर्नल भी करता था ना तो लिखता था, हाँ पढ़ रहे हो, अच्छा लग रहा है आपको, है प्राइवेसी की तो माँ चोद दी, प्राइवेसी तो है ही नहीं उस घर में, है। बट ये सब छोड़ दो भाई, आप बॉडी बिल्डिंग करो भाई, ये टट्टी रूटीन है। टट्टी क्या है इसमें भाई? कभी भैंचो रूटीन फॉलो किया है तूने? मुझे बताया हुआ टट्टी क्या होता है। एक वो साला बहन का लोड़ा पता नहीं कौन है भाई, अपने आप को ऐसी बैठ जाता है बहनचोद, ऐसी स्ट्रीमिंग ऐसे माइक पकड़ के ऐसी इसी सीट पे बैठ जाएगा arpit bala करके, और बकवास बातें पेलता रहेगा बकैती। मैं जिम जाते हो फिर सोते हैं, बहन के लोड़े कम से कम ज्ञान तो नहीं चोतते और फिर सो जाते हैं, मेहनत तो करते हैं। बात तो वैसे तेरी भी सही है वैसे arpit bala, ज्ञान चोदने के लिए मतलब दिमाग तो लगता है ना। अब मेरे जैसा आदमी, मामू जैसा आदमी क्या दिमाग लगाएगा? बारह के बाद मुझे गिनती नहीं आती, मुझे लगता है बारह के बाद सुपर सेट आता है। बताओ मैं बैठ के ज्ञान चोदूंगा भाई? कसम से कह रहा हूं, जिम में इतनी गंदी आदत लग गई है ना मुझे, मैं बारह तक गिनता हूं ना फिर मेरे को हांफने लग जाता हूं भाई, मैं हांफने लग जाता हूं अपने आप ही भाई, बेचैनी हो जाती है भाई।
भाई कम से कम मेहनत तो कर रहा हूं, नशे तो नहीं कर रहा है, कम से कम नशे तो नहीं कर रहा, सुट्टे तो नहीं मारता, कम से कम बहन बकचोदियां तो नहीं, गलत चीजें तो नहीं कर रहा। पर एक बात तो है भाई, जिम के अलावा भी ना मैं और सारे काम भी कम से कम ही करता हूं, सिर्फ जिम जाता हूं। उसके बाद अगर किसी ने कुछ भी काम कह दिया, भाई क्या है भाई, मैं अभी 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 यार एक्सरसाइज करके आया हूं भाई। यजत गेमिंग से भाई तेरे हो जोक्स में हंसी मिसिंग है। यजत भाई thank you for hundred rupees, but मैं यहाँ पे जोक्स मारने नहीं आया हूँ भाई। अगर तुझे लग रहा है कि मैं यहाँ पे जोक्स मारने बैठा हूँ, तेरे को ये सब जोक्स लग रहे हैं, हैं? मैं यहाँ पे तुझे बहन सच बता रहा हूँ तेरा, यहाँ पे मैं तेरे को हंसे हंसाने नहीं आया हूँ, ठीक है भोसड़ी के। तेरे को अगर लगता है ना कि ये जो भी मैं करता हूँ ये सब जोक्स हैं, तो चूती है मेरा लंच चूस ली हो। कोई भी जोक नहीं है इधर, कुछ झूठ नहीं बोलता मैं, कुछ ही ही हा हा कराने नहीं आता तुम लोगों की। तेरे को क्या लगता है ये जो भैंचो सेटअप लिया है, ये जो भैंचो वो सौके पड़े हैं, वो जोक से आए हैं, हैं? मजाक मस्ती से आए हैं? भोसड़ी के बॉडी बिल्डर हूं साले, एथलीट माइंडसेट होता है ये, एथलीट माइंडसेट। जोक्स जोक्स नहीं मारता मैं, मेहनत करता हूं, जिम जाता हूं मैं, ठीक है। दोपहर में उठता हूं, जिम जाता हूं, बस। कर सकता है तू? है यजत गेमिंग नाम में लिखा है, आज तक बेंचोद अपना बार नहीं उठाया, पुशअप मार सकता है तू? है? कम से कम साले मैं तो घर पे बोझा हूं, तू तो अपने आप पे भी बोझा है भाई। कम से कम मैं घर पे बोझा हूं, भोसड़ी के जिम में जाके बोझा उठा तो सकता हूं, तू तो सिर्फ बोझा है भाई। Yajat gaming free fire lover साले, मुझे बताएगा आज तक जिम गया है तू? अभी तक हंसी नहीं आई। अबे तेरे को हंसी आए ना आए, मेरी जेब में 200 आ गए चूतिए। <laughs> चींटी भाई, भाई गोट मेसी है तो इसका मतलब ठीक है भाई। यजत भाई आप मुझे कह रहे थे कि आपको हंसी नहीं आ रही मेरे जोक्स पे, अगर आप ये बोल रहे हो तो फिर तो अच्छा ही हुआ कि मैंने आपको नहीं हंसाया।